आज के इस वीडियो में हम pm yashasvi yojana के बारे में बातचीत करने वाले हैं। pm yashasvi yojana क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, इसको क्यों बनाया गया है, कौन स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है कि कक्षा नवीं और ग्यारहवीं में पढ़ने वाले बच्चे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यह केंद्र सरकार की स्कीम है जिसके तहत नाइन्थ में पढ़ने वाले बच्चों को पिचहत्तर हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप मिलती है और इलेवंथ में पढ़ने वाले बच्चों को एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये की भारी भरकम स्कॉलरशिप मिलती है। सो आज के इस वीडियो में मैं pm yashasvi yojana के बारे में फुल डिटेल आपको दिखाने वाला हूँ। क्या इसकी एलिजिबिलिटी है, कौन इसका फॉर्म अप्लाई कर सकता है, क्या क्या जानकारी है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लगने वाले हैं, ऐसी तमाम जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि pm yashasvi yojana के लिए जो कक्षा नवीं और इलेवंथ में पढ़ते हैं वो ही इसके लिए पात्र हैं। इस पीडीएफ के माध्यम से मैं आपको समझाने वाला हूं कि pm yashasvi yojana के लिए किस तरह से कौन-कौन इसके लिए पात्र हैं, क्या जानकारी है। जैसे सबसे पहले इस पीडीएफ में आपको बताया गया है। इस सबसे पहले इसकी महत्वपूर्ण जानकारी देख लेते हैं। जैसे इसका जो आवेदन पत्र ऑनलाइन जमा करना होगा, ऑनलाइन जमा करने की इसकी जो डेट है ग्यारह सात यानी ग्यारह जुलाई 2023 से दस अगस्त 2023 रात की ग्यारह बजकर पचास मिनट तक आप इसका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। आवेदन पत्र में अगर कुछ गलती हो गई है और अगर आप उसमें कुछ सुधार करना चाहते हैं तो सुधार की डेट भी यहाँ पर दी गई है। उस सुधार की डेट के अनुसार आप पहले पहले उससे पहले आप सुधार कर लेंगे। इसके बाद में स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। परीक्षा शुल्क की अगर बात करें तो इसमें कोई भी शुल्क नहीं लग रहा है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको एक रुपये भी चार्ज नहीं देना है, आपका पूरा फॉर्म फ्री में भरा जाएगा। एनटीए की वेबसाइट से ही इसका फॉर्म भरा जाएगा। फॉर्म किस तरह से भरना है उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से भी इस पर जाकर देख सकते हैं। परीक्षा की तिथि की अगर बात करें तो इसका उनतीस सितंबर या 2023 यानी शुक्रवार उनतीस सितंबर को इसका पेपर होना है। पेपर पद्धति की बात करें तो ये ओएमआर होगा यानी ऑफलाइन पेपर होगा, ऑनलाइन पेपर नहीं होगा। ओएमआर सीट आती है, उसमें एक क्वेश्चन के चार ऑब्जेक्टिव आपको फिलअप करना होता है। चार में से जो सही होता है वो आपको सही ऑब्जेक्टिव उसमें चुनकर फिल करना होता है। ओएमआर सीट कुछ इस तरह की दिखाई देती है जैसा कि आप देख सकते हैं। इसके बाद में वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएंगे यानी ऑब्जेक्टिव टाइप के इसमें क्वेश्चन आएंगे। ढाई घंटे का आपको समय दिया जाएगा यानी 150 मिनट का आपको समय दिया जाएगा। क्वेश्चन की अगर बात करें तो क्वेश्चन इसमें 100 क्वेश्चन दिए जाएंगे। 100 क्वेश्चन को आपको 150 मिनट में करना होगा। 100 क्वेश्चन कौन कौन से होंगे वो भी मैं आपको अभी बता देता हूँ। प्रश्न पत्र की अगर बात करें तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में आएगा। आप, आप फॉर्म भरते टाइम जिस लैंग्वेज को सिलेक्ट करेंगे उसी लैंग्वेज में आपका प्रश्न पत्र भी आने वाला है। फॉर्म भरने के लिए आपको ऑनलाइन ही आवेदन करना होगा। ऑनलाइन के अलावा इसमें कोई और सिस्टम नहीं है। आपका फोटो होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। पीडीएफ फाइल आपको बनानी होगी। आपके जो भी डॉक्यूमेंट इसमें अपलोड होंगे, डॉक्यूमेंट क्या क्या अपलोड होंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा। उसका साइज भी यहाँ पर दिया गया है। अगले वीडियो में आपको पूरा इसका कंप्लीट प्रोसेस मिल जाएगा जिसमें आपको अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस बताया जाएगा। इसके बाद में स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और यहाँ पर बहुत सारी जानकारी दी गई है। आप इसे पढ़ना चाहते हैं तो इसे भी पढ़ सकते हैं। ये पूरा पीडीएफ का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा और Telegram चैनल का, आप वहां से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जैसे यशस्वी योजना के लिए कौन पात्र है, 2023 का आयोजन निर्धारित उत्कृष्ट स्कूलों की कक्षा नवीं और ग्यारहवीं में पढ़ने वाले ओबीसी, ईएसबी और डीएनटी, ये जो तीन स्टूडेंट है जो इस कैटेगरी में आते हैं वो ही इसके लिए पात्र होंगे, वही इसका फॉर्म भर पाएंगे। और कक्षा नवीं और ग्यारहवीं में अध्ययनरत होना चाहिए। आपने हाल ही में 2023 में नवी के लिए अगर अप्लाई अप्लाई कर रहे हैं तो आपने आठवीं कक्षा पास की हो और इलेवेंथ के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपने टेंथ कक्षा उत्तीर्ण की हो। आप इसके बाद में आपको एक एग्ज़ाम देना होगा। एग्ज़ाम देने पर आपको कुछ इसमें क्वालिफाई मार्क्स दिए गए हैं, वो भी मैं आपको बता दूंगा। क्वालिफाई मार्क्स प्राप्त करने के बाद आपकी मेरिट सूची तैयार की जाएगी। मेरिट सूची के बाद में आपका मूल दस्तावेजों का सत्यापन किया जाएगा। ऐसी बहुत सारी जानकारी है जिनको मैच किया जाएगा। उसमें अगर आप फिट बैठते हैं तो आपको इस स्कॉलरशिप का लाभ दे दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि अगर इसमें मेरिट सूची बनेगी, मेरिट के अनुसार जिन बच्चों का नाम आएगा सिर्फ उन्हीं को मिलेगा। ऐसा नहीं है कि अगर आपने इस एग्ज़ाम को पास कर लिया है और इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर लिया है और आप इसके लिए पात्र हो गए हैं। प्रश्न पत्र की अगर बात करें तो कुछ इस तरह का प्रश्न पत्र होगा। आपका गणित सेक्शन आएगा, उसमें विज्ञान आएगा, सामाजिक विज्ञान और सामान्य अभिज्ञता और ज्ञान यानी आपका रीजनिंग टाइप सा भी इसमें आने वाला है। गणित में आपको तीस नंबर के क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा, उसके बाद में तीस नंबर इसके मिलेंगे। इसके बाद में विज्ञान 25 नंबर का आने वाला है, 25 एक क्वेश्चन एक नंबर का रहने वाला है, 25 अंक इसके हो जाएंगे। सामाजिक ज्ञान भी 25 नंबर का आएगा। उसके बाद में आपको सामान्य ज्ञान भी देखने को मिलेगा, 20 नंबर का सामान्य ज्ञान होगा, एक नंबर का एक क्वेश्चन होगा। ऐसे करके आपको कुल 100 नंबर का पेपर होगा। 100 नंबर के पेपर में आपको 100 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। चार क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप में होंगे, एक ही इसका जो आंसर है वो सही होगा। आपको चार में से जो सही विकल्प होगा वो चुनकर लगाना होगा। कोई इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है, यानी नकारात्मक, यानी अगर आपने गलत जवाब दे दिया है तो उसका आपका नंबर नहीं कटने वाला है। एक घंटे की परीक्षा होगी, यानी 150 मिनट का पेपर होगा जिसमें आपको 100 क्वेश्चन हल करने होंगे। परीक्षा की तिथि, जैसा कि आपको बताया है कि परीक्षा की तिथि इसमें बताया गया है कि उनतीस नौ दो हज़ार तेईस यानी उनतीस सितंबर को इसका पेपर होने वाला है। ऑफलाइन यानी ओ एम आर सीट पर ही इसका पेपर होगा। उसके बाद में ढाई घंटे यानी 150 मिनट आपको दिए जाएंगे। परीक्षा शुरू होने से पहले आपको 30 मिनट पहले वहां पर पहुंचना होगा। क्वालिफाई होने के लिए आपको 35% मार्क्स लाना होगा। अगर आपने 35% मार्क्स लिया है यानी आपने 100 में से 35 नंबर लिया है तो आप इसके लिए क्वालिफाई माने जाएंगे। उसके बाद में आगे की प्रोसेस की जाएगी, उसमें मेरिट में अगर आपका नाम आ जाता है तो आपको इस योजना का लाभ मिल जाएगा। प्रश्न पत्र हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आने वाला है। देखिए यहाँ पर लिखा है प्रश्न पत्र द्विभाषी होगा, हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा में इसका क्वेश्चन पेपर आपको आएगा। आप जिसमें सॉल्व इसे करना चाहते हैं कर सकते हैं। सिलेबस की अगर बात करें तो अगर आप कक्षा नवीं में हैं तो आपने कक्षा आठवीं का एन सी ई आर टी पाठ्यक्रम पढ़ना होगा। जो आपने पढ़कर आए हैं, जो पास होकर आए हैं, वही आपको पढ़ना है, कुछ अलग से नहीं पढ़ना है। कक्षा अगर ग्यारहवीं के सिलेबस की बात करें तो आपको दसवीं कक्षा का एन सी ई आर टी पाठ्यक्रम पढ़ना होगा। जो सभी विषय इसमें बताए गए हैं उन सभी विषयों को आप एन सी ई आर टी की बुक पढ़ लेंगे। अपनी पिछली क्लास की जो आपने पास करके आए हैं उसी में से इसके ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन बनने वाले हैं, उसी में से आने वाला है, कुछ भी बाहर से नहीं आने वाला है। परीक्षा के लिए कौन एलिजिबल है उसमें बताया गया भारत का नागरिक होना चाहिए, यानी आप इंडियन होना चाहिए, ओबीसी, ईएसबी और डीएनटी श्रेणी में होना चाहिए, तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर कुछ विद्यालयों की सूची दी गई है, इस वेबसाइट के माध्यम से आप देख सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या मैं Telegram पर इसका पीडीएफ भी अवेलेबल करा दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं कि आपकी स्कूल का नाम इसमें है या नहीं है। उसके बाद में बाईस तेईस में कक्षा आठवीं या दसवीं उत्तीर्ण होना चाहिए, यानी अगर आप कक्षा नौवीं के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप आठवीं पास होना चाहिए, इलेवंथ के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप टेंथ पास होना चाहिए।
माता पिता या अभिभावक की सभी स्रोतों की आय ढाई लाख रुपए से अधिक नहीं होने चाहिए, यानी ढाई लाख रुपए प्रतिवर्ष होना चाहिए। अगर इससे अधिक है तो आप इसके लिए पात्र नहीं माने जाएंगे। कक्षा नवीं में आवेदन करने वालों के लिए जो डेट बताई गई इस डेट ऑफ बर्थ के अंदर ही होना चाहिए और ये जो दोनों डेट ऑफ बर्थ बताई गई है ये भी इसमें सम्मिलित है। यही डेट ऑफ बर्थ अगर आपकी है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। इलेवंथ वालों के लिए डेट ऑफ बर्थ एक चार दो हज़ार पाँच से इकतीस तीन दो हज़ार नौ के बीच में होना चाहिए। दोनों डेट भी इसमें सम्मिलित है। अगर आपका डेट ऑफ बर्थ यही है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। इसके बाद में लड़के और लड़कियां दोनों इसके लिए पात्र हैं। लड़कियों के लिए कुछ अलग से पात्रता नहीं है, सेम जो ये पात्रता बताई गई ये सेम लड़के लड़की दोनों के लिए अवेलेबल है। अगर कोई पीडब्ल्यूडी यानी विकलांग है तो उनके लिए भी कुछ और इन्फॉर्मेशन यहाँ पर बताई गई है, आप इन्हें आसानी से पढ़ सकते हैं। जानकारी अगर आप आर्टिकल के माध्यम से पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको आर्टिकल का लिंक मिल जाएगा। उस आर्टिकल पर जाकर आप इसे रीड कर सकते हैं। वहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से बताया गया है कि इसकी क्या जानकारी है, क्या क्या इसमें एलिजिबिलिटी, सारी जानकारी आपको उस आर्टिकल में भी मिल जाएगी। आप वहाँ से भी जाके इसे पढ़ सकते हैं। अब इसके बाद में यहाँ पर बहुत सारी और जानकारी दी गई है। पूरा पीडीएफ का लिंक आपको हमारे Telegram चैनल पर मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे देख सकते हैं। इसमें नीचे अप्लाई करने का भी तरीका बताया गया है। इसके बाद में एग्ज़ाम सेंटर में क्या क्या चीज़ें वर्जित हैं, यानी आपको कौन कौन सी चीज़ें वहाँ पर नहीं ले जानी है, कौन सी चीज़ें ले जानी है, सारी जानकारी इस पीडीएफ के माध्यम से आपको देखने को मिल जाएगी। इसका फॉर्म किस तरह से भरना है उसके भी जानकारी आज नेक्स्ट वीडियो में आपको देखने को मिलेगी, किस तरह से pm yashasvi yojana का फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है। यहाँ पर कुछ सेंटर की लिस्ट भी दी गई है। देखिए यहाँ पर बहुत सारे सेंटर है, आप अपने राज्य के अनुसार अपना सेंटर यहाँ से देख सकते हैं। जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो वहाँ पर आपको सेंटर सिलेक्ट करना होगा। जो भी आप सेंटर लेंगे उस सेंटर पर आपको एग्ज़ाम देने जाना होगा। यहाँ पर आप अपने राज्य के अनुसार जो भी आपका, ऐसे इसमें अधिकतर आपका जो सेंटर मिलने वाला है, जो आपका जिला है, वही आपका सेंटर आपको मिलने वाला है। सो इस तरह से इस पीडीएफ के माध्यम से मैंने आपको बताया कि pm yashasvi yojana क्या है, कौन इसके लिए पात्र है, कि कितनी स्कॉलरशिप इसमें मिलने वाली है, सारी जानकारी इस वीडियो में मैंने आपको दे दी है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको pm yashasvi yojana में अप्लाई किस तरह से करना है उसका कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। आशा करते हैं आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।